Hello guys, welcome you all on my YouTube channel. तो कैसे हैं आप सभी? आई होप बहुत बढ़िया होंगे। हाजिर हूँ एक और नई वीडियो के साथ। हाँ, मुझे पता है मैं काफ़ी दिनों के बाद हाजिर हूँ फिर से एक और नई वीडियो के साथ, लेकिन कुछ शेड्यूल में बिज़ी था। सो स्टार्ट करते हैं। pharmaceutics हम पढ़ रहे थे, ठीक है। कितना हमने कर लिया था? History of profession of pharmacy in India, in relation to pharmacy education और इंडस्ट्री, ये हमने इतना इंडस्ट्री तक पढ़ लिया था। आज के हम इस वीडियो में पढ़ेंगे pharmacy practice की pharmacy practice क्या है, कब से शुरू हुई, क्या क्या इसमें इन्वॉल्व है इन्वॉल्व है। फिर नेक्स्ट में और वेरियस जो प्रोफेशनल एसोसिएशंस हैं उनके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। सो उसके बाद में हम जो है वो फार्मेसी एज ए कैरियर जो है हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। सो, सबसे पहले हमारे पास pharmacy practice in india, ठीक है। तो pharmacy practice in India, pharmacy practice is the discipline of pharmacy involve developing the professional role of pharmacist, ठीक है। तो pharmacy practice का मतलब होता है कि फार्मेसी के अंडर आप काम कर रहे हो, ठीक है। किसी भी फार्मेसी, मतलब जैसे आपने कोई डिग्री ले ली उसके बाद आप काम कर रहे हो तो उसको pharmacy practice ही बोलेंगे, ठीक है। तो ये जो एक प्रोफेशनल रोल होता है फार्मासिस्ट का, स्कोप ऑफ फार्मेसी, ठीक है। Practice includes more traditional roles such as compounding, dispensing of medication and modern service related to healthcare, including clinical services or reviewing medication for safety and efficacy and providing drug information. तो स्कोप ऑफ फार्मेसी क्या होते हैं pharmacy practice के, कि जैसे ट्रेडिशनल रोल्स के अकॉर्डिंग, जैसे ट्रेडिशनल पहले पुराने के अकॉर्डिंग क्या होता था कि कंपाउंडिंग होती थी, डिस्पेंसिंग, डिस्पेंसिंग तो आज भी करते हैं, कंपाउंडिंग बहुत कम करते हैं मेडिसिन की, ठीक है, लेकिन करते हैं कंपाउंडिंग। हाँ, एक और इंपॉर्टेंट आपके पास आता है कि कौन ड्रगिस्ट होता है और कौन फार्मासिस्ट होता है। तो जो ड्रगिस्ट होता है वो कंपाउंडिंग नहीं करता, जो केमिस्ट और ड्रगिस्ट होते हैं वो कंपाउंडिंग नहीं करते हैं, और जो फार्मासिस्ट होते हैं जिनकी फार्मेसी होती है वहाँ कंपाउंडिंग होती है under the supervision of a registered pharmacist, ठीक है। तो मतलब फार्मासिस्ट के क्या स्कोप हैं कि डिस्पेंसिंग करना, कंपाउंडिंग करना मेडिसिन की, और न्यूली जो अभी आ रहे हैं जैसे हेल्थ केयर हो गई, क्लिनिकल सर्विसेज, रिव्यूइंग मेडिकेशंस को देखना कि वो सेफ़ है या नहीं है, और जो पेशेंट है उसको ड्रग इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाना। Origin of pharmacy practice in India can be traced back to British India, ठीक है। ब्रिटिश इंडिया से स्टार्ट हुआ है when the allopathic drugs were made available through drug store in the nineteen century. जब नाइनटीन सेंचुरी में जो था वो ड्रग्स जो थी एलोपैथिक ड्रग्स वो स्टोर में अवेलेबल होना शुरू हुई, मतलब ब्रिटिश टाइम से, ठीक है। तो pharmacy practice यही होता है कि आप ने कोई डिग्री ले ली, कोई डिप्लोमा ले लिया, फिर आप काम कर रहे हो किसी under supervision of registered pharmacist, या आप एज ए फार्मासिस्ट काम कर रहे हो, तो आप उसको बोलते हैं pharmacy practice. मतलब इसका मतलब ये नहीं कि आप अभी प्रैक्टिस कर रहे हो, बेशक आप काम कर रहे हो, लेकिन वो pharmacy practice में गिना जाएगा कि आप वहाँ पे कुछ कर रहे हो, जैसे पेशेंट के लिए डिस्पेंसिंग, रिव्यूइंग प्रिस्क्रिप्शन, ये सब जो है रोल आते हैं फार्मासिस्ट के, जो कि हम सोशल फार्मेसी पढ़ेंगे जल्दी। काफ़ी सब्जेक्ट पढ़ने, लेकिन मेरा शेड्यूल भी थोड़ा हेक्टिक रहता है तो उसकी वजह से फिर मैं, लेकिन मैंने सोचा कि ठीक है कंटिन्यू करते हैं। During the colonial period, colonial period का मतलब होता है, कॉलोनियल एक तरह से उपनिवेश होता है, लेकिन यहाँ पे हम कॉलोनियल पीरियड मान सकते हैं कि पुराने टाइम से लेके, ठीक है। Pharmacy profession was a business oriented, ठीक है, पुराने टाइम से फार्मेसी प्रोफेशन जो है बिजनेस ओरिएंटेड है। Those who were trained to sell drugs were made drug seller और डिस्पेंसर, ठीक है, जो ड्रग्स को सेल कर देते हैं, बेचते हैं, उनको ड्रग सेलर और डिस्पेंसर कहा जाता था पहले से, ठीक है। The pharmacy practice as community pharmacy during independence was highly unregulated and there was no restriction on the practice of pharmacy in India. तो इंडिपेंडेंस से पहले कब हुआ हमारा देश आज़ाद? 1947, आई थिंक सभी को पता है, 1947 में, ठीक है। तो इंडिपेंडेंस से पहले क्या था कि कोई भी मतलब रेगुलेशंस नहीं थी फार्मेसी की प्रैक्टिस में। फार्मेसी जो कर रहे थे वो मतलब उनको ड्रग सेलर डिस्पेंसर बोला जाता था, लेकिन कोई रेगुलेशन नहीं थी, कोई एक्ट नहीं बने थे कि हम आपको इस तरह से सेल करनी है दवाइयाँ, ये ऐसा वैसा, ठीक है। So practice of prescribing and dispensing was normally a function performed by the doctors, ठीक है। प्रैक्टिस करना या प्रिस्क्राइबिंग करना, डिस्पेंसिंग मतलब डॉक्टर ही कर लेते थे सब काम, प्रिस्क्राइब भी वही करते थे, डिस्पेंस भी वही करते थे। या तो कुछ डॉक्टर्स क्या करते थे, अपने क्लिनिकल असिस्टेंट्स को सिखा देते थे कि आप इस तरह से कंपाउंडिंग और डिस्पेंसिंग करो। बेशक उनके पास डॉक्टर के पास डिग्री थी, लेकिन जो उसके उनके असिस्टेंट थे, ठीक है, चाहे उनके पास डिग्री नहीं भी थी या मतलब असिस्टेंट रखे हुए थे उन्होंने अपने, तो वो उनको सिखा देते थे, नहीं नहीं आपने इस तरह से करना था, ठीक है, आपने इस तरह से कंपाउंडिंग करनी है, मतलब वो फार्मासिस्ट का काम जो थे घटा रहे थे एक तरह से, ठीक है। वो डॉक्टर्स अपने असिस्टेंट को सिखा देते थे कि मान लो मेरा क्लिनिक है तो मैं अपने असिस्टेंट को भी सिखा दूंगा, नहीं इस तरह से कंपाउंडिंग करनी है, ठीक है, इस तरह से डिस्पेंसिंग करनी है, तो मैं प्रिस्क्राइब कर दूंगा, बाकी मेरा असिस्टेंट जो है दवाइयाँ दे देगा। तो डॉक्टर का ये था रोल, और उससे क्या होता था कि फार्मासिस्ट की वैल्यू घट रही थी, ठीक है। तो इंडिपेंडेंस से पहले कोई रेगुलेशन नहीं थी pharmacy practice में। उसके बाद आता है हमारे पास इन द इंसेप्शन। इंसेप्शन का क्या मतलब होता है? आरंभ, ठीक है। इंसेप्शन का मतलब होता है आरंभ। आप बोलोगे कोई नई चीज़ आई तो आप बता नहीं हो, ठीक है, तो मैंने बता दिया। Pharmacy practice in India was marked as a chemist and druggist, ठीक है। जब शुरुआत हुई तो फार्मेसी जो मार्केट थी, ठीक है, उसमें pharmacy practice को केमिस्ट और ड्रगिस्ट के नाम से जाना गया, ठीक है। Program in eighteen seventies the train student to gain, ठीक है, स्किल इन pharmacy practice, ठीक है। एटीन सेवेंटीज़ में जो था स्टूडेंट को ट्रेन किया जाने लगा कि वो जो है वो फार्मेसी की स्किल सीखें। A formal training of the compounder was started in 1881 in Bengal, ठीक है। फॉर्मल ट्रेनिंग जो थी वो बंगाल में जो थी देना शुरू की गई एज अ फार्मासिस्ट, मतलब एजुकेशन नहीं थी वो सिर्फ ट्रेनिंग थी, ठीक है, कि फार्मासिस्ट को नॉर्मल डिस्पेंसिंग और कंपाउंडिंग के बारे में ट्रेनिंग दे रहे थे वो, ठीक है। तो ये सबसे पहले 1881 में बंगाल में हुई और 1817 से स्टार्ट हुई। और एक और आता है यहाँ पे कि 1811 में जो था एक मिस्टर एम स्कॉट नाम के एक केमिस्ट थे जिन्होंने अपनी फर्स्ट केमिस्ट शॉप जो थी वो खोली थी 1811 में, ठीक है। Mister M Scotch S C O T H T C H, और उसके बाद क्या है उनके नाम क्या क्या बाथ गेट, ठीक है, एम स्कॉच बाथगेट ने 1811 में फर्स्ट अपनी जो थी वो केमिस्ट शॉप खोली थी। और बगदाद में भी पहला जो था स्टोर खुला था वो एटीन सेंचुरी में खुला था, ठीक है। उसके बाद जो था B pharmacy course at B H U, ठीक है, was industry oriented while that at Punjab University was oriented toward the pharmacy practice, ठीक है। Although the profession was oriented toward the pharmacy practice at introduction state, however as it grow it become more industry oriented. मतलब शुरू शुरू में जो था बी एच यू इंडस्ट्री में भी शुरू हुआ, ठीक है। बनारस हिंदू कॉलेज जिसको बोलते हैं हम, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, हाँ बी एच यू का मतलब यही है, ठीक है। तो वहाँ पे 1832 में, हाँ बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में जो था वो कब हुआ था भाई, अच्छा जी मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, ओके। 1832 में बनारस हिंदू कॉलेज में, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में सबसे पहले बीएससी इन फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री जो थी डिग्री शुरू हुई थी। और जो था वो बनारस में ही हुई ना, बनारस हिंदू कॉलेज 1832 में, ठीक है। वाज इंडस्ट्री ओरिएंटेड, इन्होंने मतलब जो था वो इंडस्ट्री ओरिएंटेड pharmacy practice देना शुरू की। इन्होंने बीएससी इन फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में डिग्री शुरू की थी, ठीक है। उसका 2008 में फिर फार्म डी आ गई थी, ठीक है। और टू इयर्स का कोर्स जो था d pharmacy में वो जो था हमारा 1868 में या 1868 और 1842 में, 1842 में जो था वो कहाँ शुरू हुआ था मेरे को अभी याद नहीं आ रहा है। 1868 में गोवा में हुआ था, पोर्टुगीज़ के अंदर, पोर्तुगीज़ जो होते थे उनके अंडर जो था ये कॉलेज खुला था 1868 में। और 1842 में भी एक बनारस नहीं, वो कोई और था कॉलेज का नाम, ठीक है, वो आपको कम्युनिटी फार्मेसी में आता है, ठीक है, उसको भी बताएंगे। तो अभी आप pharmacy practice के बारे में देख लो कि जो pharmacy practice थी इंट्रोड्यूस हुई, मतलब धीरे धीरे बढ़ने लगी इंडस्ट्री लेवल पे। Indian system of medicine include the system oriented in India and the system oriented outside but adapted in India, ठीक है। इंडियन सिस्टम ऑफ मेडिसिन जो थे इंक्लूड सिस्टम ओरिएंटेड था इंडिया में and system originated outside but adapted in India, ठीक है, मतलब बाहर से भी सिस्टम जो था शुरू होने लगा, ठीक है। उसके बाद क्या है, for example Ayurveda, Unani, Siddha, yoga, naturopathy and homeopathy, the profession of pharmacy practice was evolved through four stages में जो था वो यहाँ पे इवॉल्व हुआ, ठीक है, प्रोफेशन जो था।
तो कौन कौन सी वो फोर स्टेजेस थी, ठीक है, आयुर्वेदा, यूनानी, सिद्धा, इन मतलब मेडिसिन इनके ऊपर जो था pharmacy practice जो थी वो शुरू होने लगी। कौन कौन सी फोर स्टेजेस थी उनके बारे में हम आगे डिस्कस करते हैं, ठीक है। सबसे पहले आता है traditional era. It was period from early 20th century, the pharmacists were involved in the formulation, dispensing, a study of medical property of natural products of animal, plants and mineral origin. In addition, they were involved in conducting animal experiments, systematic classification of drug for treatment of disease and the processing of obtaining extract containing active principles and plants using techniques for preparing medications. तो ट्वेंटी सेंचुरी जैसी शुरू हुई तो ट्रेडिशनल एरा जिसको बोला है, फार्मासिस्ट जो थे डिस्पॉन्स फॉर्मुलेशन फॉर्मुलेशन डिस्पेंसिंग और study of medicinal plants, animals के बारे में, मिनरल्स के बारे में समझने लगे, उनको देन थी स्टडी दी जाने लगी, ठीक है। और बहुत सारे एनिमल एक्सपेरिमेंट शुरू कर दिए, क्लासिफिकेशन ड्रग्स की क्लासिफिकेशन शुरू कर दी कि कौन सी ड्रग किस डिजीज़ के लिए है, उस सब के बारे में जो था वो बताना शुरू कर दिया कि कौन सी ड्रग किस ट्रीटमेंट में है, ठीक है, कौन से एक्सट्रैक्ट निकाल के आपने कौन सी ड्रग्स बनानी है, इन सब के बारे में डिस्पेंसिंग, फॉर्मुलेशन, ठीक है, इन सब के बारे में जो था ट्रेडिशनल एरा में शुरू कर दिया। उसके बाद आता है मेरे पास scientific era. It began after World War Two. After World War Two के बाद जो था साइंटिफिक एरा जो था वो स्टार्ट हुआ। Application of scientific approach to medicine was begin during this period. Pharmaceutical industry were emerged and drugs were made by the pharmacist in the factory, ठीक है। इसके बाद क्या हुआ कि जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज थी वो एमर्ज्ड होने लगी, ठीक है, और मतलब जो pharmaceutical application of scientific approach to the medicine, medicine के साथ जो साइंटिफिक अप्रोच थी इसी पीरियड के दौरान आई। फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री जो थी वो बढ़ने लगी, ड्रग्स जो थी were made by the pharmacist in the factories. Factories में जो था फार्मासिस्ट के द्वारा जो थी वो ड्रग्स बनने लगी और इसमें साइंटिफिक स्टडी थी ड्रग्स के ऊपर, ठीक है, मतलब स्टडी थी साइंटिफिक स्टडी, ठीक है, ड्रग्स के ऊपर और उन ड्रग्स का मैकेनिज्म कैसे था, ठीक है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन और उन ड्रग्स के साइड इफ़ेक्ट्स, ठीक है, मतलब ड्रग्स का क्या मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है, क्या साइड इफेक्ट्स है, उसके बारे में धीरे धीरे पता चलने लगा, ठीक है। सो उसके बाद चलते हैं हम नेक्स्ट के ऊपर। कौन सा एरा है next? Clinical era. This era began in second half of twenty century के सेकेंड हाफ में ही शुरू हुआ, ठीक है। During this period pharmacist were educated in the area of clinical pharmacy. Clinical pharmacy के एरिया में भी जो थे फार्मासिस्ट जो थे वो मतलब अब एजुकेटेड होने लगे। To establish pharmacokinetics parameter. Pharmacokinetics में क्या होता है कि within the body over period of time, ठीक है, एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, मेटाबॉलिज्म एलिमिनेशन, ठीक है। फार्माकोडायनेमिक्स में आपको मैं नॉर्मल सा सॉरी फार्माकोकाइनेटिक्स में आपको नॉर्मल सा बता देता हूँ। दो ब्रांचेज होती हैं फार्माकोलॉजी की, फार्माकोकाइनेटिक्स और फार्माकोडायनेमिक्स, ठीक है।
फार्माकोकाइनेटिक्स जो ये है, ठीक है, और फार्माकोकाइनेटिक्स को मैंने पी के लिख दिया और फार्माकोडायनेमिक्स को पी डी लिख दिया, ठीक है। तो ये दो ब्रांचेज होती है फार्माकोलॉजी की। इसमें क्या आता है ADME, absorption, distribution, metabolism and elimination, ठीक है। फटाफट से मैं फार्माकोकाइनेटिक्स को अगर इसमें आ ही गया टर्म तो उसको मैं बता देता हूँ। तो फार्माकोकाइनेटिक्स में होती है absorption, distribution, elimination, sorry metabolism and elimination, ठीक है। एब्जॉर्प्शन का मतलब आपने कोई भी दवाई ली, स्टमक के, स्टमक में गई, स्टमक के बाद स्मॉल इंटेस्टाइन में गई, उसके बाद जो है आपके ब्लड सर्कुलेशन में गई, ठीक है, और फिर जो है आपके पूरे ऑर्गन्स में जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हो गई, चली गई दवाई, डिस्ट्रीब्यूट हो गई। अब डिस्ट्रीब्यूट होने के बाद वो लीवर में जाएगी, ठीक है। लीवर में जाने के बाद वो मेटाबोलाइट होगी, ठीक है, मेटाबोलाइट होगी मतलब टूटेगी, ठीक है, ड्रग जो है वो टूटेगी, ठीक है। टूटने के बाद जो है वो वेरियस रिसेप्टर्स के ऊपर बाइंड करेगी, जो जो रिसेप्टर्स हैं, ठीक है, वहाँ पे जाके जिस जिस डिजीज़ के लिए हमने ड्रग ली उस डिजीज़ को ट्रीट करेगी, और उसके बाद एलिमिनेशन, एलिमिनेशन ज़रूरी है, ठीक है, और यूरिन के थ्रू, फीसिस के थ्रू, सलाइवा के थ्रू, स्वेट के थ्रू, इन सब के थ्रू जो है हमारी ड्रग जो है बाहर हमारी बॉडी से आ जाती है, ठीक है। तो ये था फार्माकोकाइनेटिक्स, ठीक है, कि but the body response to the drug की जब हमने दवाई ले ली तो बॉडी ने क्या रिस्पॉन्स दिया उस ड्रग का, ठीक है। उसके बाद हमारे पास आता है क्लिनिकल एरा हो गया, जिसमें क्लिनिकल स्टडी जो थी फार्मेसी के बारे में दी जाने लगी स्टूडेंट्स को, जो भी फार्मेसी स्टूडेंट थे। उसके बाद आता है इंडस्ट्रियलाइजेशन एरा, इसमें इंडस्ट्री के बारे में थी स्टडी, ठीक है। ये था manufacturing pharmacy begin in twenty century में जो था शुरू हुआ। It was followed by the rapid mass production of medicine, standardization biological prepared product, complex biological prepared product होते हैं जैसे सीरम हो गया, सीरा हो गया, ये सब इसी में आते हैं pharmaceutics में ही, उनको पढ़ेंगे। कॉम्प्लेक्स क्लिनिकल सिंथेसिस, जो भी complex clinical synthesis and increase use of parenteral medication पर all part of this period. जो भी मतलब पेरेंटल मेडिकेशन है जैसे आईवी इंजेक्शंस वगैरह हैं, ठीक है, इन्फ्यूज़न है, ठीक है, ये सब जो थे इस एरा में जो थे वो आ गए, पता चल गया, मतलब फार्मासिस्ट को बताया जाने लगा, ठीक है। उसके बाद pharmaceutical care era. Pharmaceutical care era में simultaneously to an industrialization era, a pharmaceutical care philosophy was emerged that expanded the pharmacist role to include the appropriate medication used to achieve positive outcomes with prescribed drug therapy, ठीक है। तो फार्मास्यूटिकल केयर एरा में भी यही था, सेम एज इंडस्ट्रियलाइजेशन एरा की, मतलब किस तरह से आपने इंडस्ट्रीज़ में वर्क करना है उसके बारे में जो था फार्मासिस्ट को नॉलेज देना, ठीक है, और उनको पॉजिटिव आउटकम जो है प्रिस्क्राइब्ड ड्रग थेरेपी के बारे में, मतलब वो किस तरह से प्रिस्क्राइब्ड ड्रग, ड्रग को दे सकते हैं, ठीक है, ये सब था। Pharmacist are involve in monitoring response to therapy, education patient, dispensing prescription, ठीक है, मतलब फार्मासिस्ट जो थे अब किस किस में इन्वॉल्व होने लगे, मॉनिटरिंग रिस्पॉन्स टू थेरेपी, जो भी थेरेपी दे रहे हैं उसका रिस्पॉन्स चेक कर रहे हैं, एजुके सॉरी एजुकेटिंग पेशेंट, पेशेंट को एजुकेट कैसे करना है, कोई एबीसी थोड़ी ना सिखानी है उनको पेशेंट को। एजुकेटिंग का मतलब उनको दवाइयों के बारे में बताना है कि दवाइयों से कोई इंटरेक्शन तो नहीं हो रही है, कोई इनकम्पैटिबिलिटी तो नहीं हो रही है, ठीक है। मतलब जैसे इंटरेक्शन टेट्रासाइक्लिन, टेट्रासाइक्लिन आप मिल्क के साथ नहीं दे सकते, डेंगू में आप एस्प्रिन नहीं दे सकते, वो ठीक है। डिस्पेंसिंग प्रिस्क्रिप्शन, आपने प्रिस्क्राइब प्रिस्क्रिप्शन को पढ़ना है, उसको डिस्पेंस करना है, ठीक है। The beginning of this era इस एरा के शुरुआत में concentration on the research to develop new drugs new drugs और मेडिसिन को बनाने की रिसर्च जो थी वो शुरू कर दी, ठीक है। Pharmacist now begun to take a more hand on role in dispensing medication and patient education ठीक है। फार्मासिस्ट ने बहुत सारा मतलब अपना रोल प्ले करने लगे मतलब इंपॉर्टेंट रोल शुरू होने लगा फार्मासिस्ट का डिस्पेंसिंग और एजुकेशन इन पेशेंट एजुकेशन का मतलब वही कि कौन सी दवाई कब लेनी है, किस टाइम पे लेनी है करेक्ट डोज क्या है, ये सब कुछ अपने पेशेंट को बताना शुरू कर दिया उन्होंने, ठीक है। Today's pharmacist play an important role आज जो है फार्मासिस्ट बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, फिर भी फार्मासिस्ट को इतनी मतलब आप आज जो है फार्मासिस्ट को इतनी वो वैल्यू नहीं दी जाती है, क्योंकि फॉरेन कंट्रीज़ में काफ़ी वैल्यू है फार्मासिस्ट की। फिर भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है role in health care sector as take responsibility for patient medication related needs ठीक है। Most pharmacist in the country still hardly offer patient oriented services दे रहे हैं, ठीक है। The role of pharmacist in the industry in community में change the change in the wake of rapid growth of domestic medicine output and national health care expenditure ठीक है। मतलब फार्मासिस्ट प्ले करें बहुत सारा रोल पेशेंट के हेल्थ में, उनको काउंसिल करने में, उनको एजुकेशन देने में और कम्युनिटी में फार्मासिस्ट कम्युनिटी कम्युनिटी फार्मेसीज में और डोमेस्टिक मेडिसिन बनाने में, ठीक है। जो भी मेडिसिन रोज़मर्रा की ज़िंदगी में यूज़ हो रही है, ठीक है, उन सब के बारे में और नेशनल जो भी हेल्थ केयर उसमें अब इंडस्ट्री में भी फार्मासिस्ट ही हैं, वही बनाएँगे ना मेडिसिन, ठीक है। तो ये है। उसका आते हैं फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन इन इंडिया, ये भी टॉपिक है। तो फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन कब कब हुई शुरुआत? 1920 the Calcutta Chemist and Druggist Association was found which in 1926 change, ठीक है, their name Bengal Chemist and Druggist Association. 1920 में Calcutta Chemist and Druggist Association शुरू हुई, जिसको 1926 में 20 में हुई, 26 में उसको Bengal Chemist and Druggist Association का नाम दे दिया। 23 में Pharmacist Association was found by the Chemist and Druggist of Madras which was change to Pharmaceutical Society in 1925 में वो फार्मास्यूटिकल सोसाइटी में चेंज हो गई, ठीक है, नाम मतलब चेंज कर दिए। उसके बाद आता है 1935, जी हाँ जी, थोड़ा सा छोटा, हाँ जी, 1935 qualified professional at BHU formed, ठीक है, BHU pharmaceutical association form हुई। 1914 Yield Manufactured and Distribution Associated LTD was found in Mumbai. उसके बाद आता है कि 1948, 1948 Indian Pharmaceutical Congress Association was formed in Calcutta. 1963 Indian Hospital Pharmacists Association was formed at Delhi. Uh, 1965 Organization of Pharmaceuticals Procedures uh, of India, ठीक है, प्रोसीजर है क्या है ये 1965 ऑफ फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स होगा शायद यहाँ पे 1965 का। अच्छा प्रोड्यूसर ही है, ठीक है। Organisation of pharmaceutical producer of India, a premier association of research and innovation pharmaceutical in India was established in Mumbai. 1970 में Indian joint Commonwealth pharmaceutical association CPA और 1973 में Indian pharmacy graduate association was established in New Delhi. 1979 all pharmacy association जो थी वो merged to form all India all Indian organisation of chemist and druggist, ठीक। ऑल फार्मेसी एसोसिएशन को मर्ज करके all India organisation of chemist and druggist जो थी बना दी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ है, यहाँ इसकी जगह है एसोसिएशन जो है वो, उसके बाद क्या है merged, M E R G E D, ठीक है। कभी कभी गलती हो जाती है यार, इतनी मेहनत करता हूँ, इतना लिखता हूँ, उसके बाद आपको थोड़ा बहुत, जितना थोड़ा बहुत मेरे से होता है उतने समझाने की कोशिश करता हूँ कि आपको समझ आए, ठीक है। बाकी यार आपके ऊपर है, समझ आ रहा है तो प्लीज़ बताया करो, और नहीं आता फिर भी कमेंट सेक्शन में बताया करो किस चीज़ की आपको रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो यही था इस वीडियो में। एसोसिएशन मैंने बता दी वैसे तो, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट एसोसिएशन एंड ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, उनको मैं सोच रहा हूँ कि मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊँ। वैसे मैंने काफ़ी आपको एसोसिएशन बता दी, इन एसोसिएशंस को आपको याद ही करना पड़ेगा यार। इनको हो सकता है अगर मैं कोई निमोनिक्स के थ्रू आपको बताने की कोशिश करूं, अगर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करते हैं तो, ठीक है। So thank you guys, I hope you all like my video. Thank you so much for watching, thank you for supporting you guys. बहुत सपोर्ट कर रहे हो आप धीरे धीरे, so thank you so much. आपके सपोर्ट से ही मेरे को मोटिवेशन मिलेगा और मैं न्यू न्यू वीडियो जो है लेके आता रहूँगा। Thank you so much, take care.